STUDY POINT. दोस्तों, इस वीडियो में हम Bihar ssc inter level mains exam के लिए दोस्तों बिहार विशेष का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम ऐसे प्रश्न देखने वाले हैं। देखिए, जो स्वतंत्रता के बाद स्वतंत्रता के बाद बाद जो बिहार में प्रमुख घटनाएँ घटी थी, वहाँ से जो है प्रश्न आज हम देखने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में पैंतीस प्रश्न होंगे, सारे प्रश्न जो होंगे आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पर जाके हमारा direction STUDY POINT अगर चैनल आप सर्च करते हैं तो टेलीग्राम से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, तो वहाँ से आप जो है इस, इसकी प्रैक्टिस भी कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आप चैनल पहली बार हैं जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, पहला प्रश्न क्या है, 1950 ईस्वी में भूमि सुधार कानून लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना था? तो देखिए, 1950 में भूमि सुधार कानून लागू करने वाला जो पहला राज्य हमारा बना था देश का, वो बना था बिहार। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा जो करेक्ट हो जाएगा। बिहार जो है सबसे पहले बिहार में जो है भूमि सुधार कानून जो है लागू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा यहाँ पर सी है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, दूसरा प्रश्न क्या है, भारत के किस राज्य में पहला जमींदारी उन्मूलन कानून बनाया गया था? तो देखिए, भारत के किस राज्य में पहला जमींदारी उन्मूलन कानून बनाया गया था? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार में। सबसे पहले जो बिहार में ही है जमींदारी उन्मूलन कानून बनाया गया था, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, तीसरा प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान का पहला संशोधन किस राज्य के कारण हुआ था? देखिए, यहाँ पर है किस राज्य के कारण हुआ था। तो देखिए, भारतीय संविधान का जो पहला संशोधन है वह बिहार राज्य के कारण हुआ था। सही आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय संविधान का पहला जो संशोधन है यह बिहार राज्य के कारण हुआ था और इसके तहत जो है भूमि सुधार, जो है भूमि सुधार अधिनियम लाया गया था और नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। कौन सा? भूमि सुधार अधिनियम क्या लागू किया गया था और नौवीं अनुसूची जो है जोड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर बिहार करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौथा प्रश्न, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात बिहार में उग्र छात्र आंदोलन की शुरुआत कब हुई? तो देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बिहार में उग्र छात्र आंदोलन की शुरुआत कब हुई? तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, 1955 में। देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 1955 में जो है बिहार में उग्र छात्र आंदोलन की शुरुआत हुई थी। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं ये भी आप ज़रूर देखिएगा। 35 में से आप कितने प्रश्न सही करते हैं और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। देखिए, पांचवा प्रश्न क्या है, स्वतंत्र भारत का प्रथम छात्र आंदोलन कहाँ पर हुआ था? तो देखिए, स्वतंत्र भारत का जो पहला छात्र आंदोलन था वह बिहार की राजधानी पटना में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? स्वतंत्र भारत का जो प्रथम छात्र आंदोलन था वह बिहार की राजधानी पटना में हुआ था। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर जो बी है सही आंसर हो जाएगा।
छठा प्रश्न देखिए क्या है हमारा, बिहार के किस नदी बांध के लिए पहली बार श्रमदान का प्रयोग हुआ तथा भारत सेवक समाज का गठन किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए, बिहार के किस नदी बांध के लिए पहली बार श्रमदान का प्रयोग हुआ तथा भारत सेवक समाज का गठन किया गया? तो इस प्रश्न का हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोसी बांध उन्नीस सौ चौवन। देखिए, जो कोसी बांध परियोजना थी इसके लिए पहली बार श्रमदान का प्रयोग हुआ और इसके लिए भारत सेवक समाज का गठन किया गया था। तो इस प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सातवां प्रश्न देखिए क्या है, बिहार में किस वर्ष सरकार विरोधी प्रदर्शन में पुलिस की गोली से 35 छात्रों की मृत्यु हो गई थी? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो बिहार में किस वर्ष सरकार विरोधी प्रदर्शन में पुलिस की गोली लगने से 35 छात्रों की मृत्यु हो गई थी? तो इस प्रश्न का हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ सड़सठ। देखिए उन्नीस सौ सड़सठ में सरकार का विरोध करते हुए छात्रों पर गोली चलाने से जो है लगभग पैंतीस छात्रों की मृत्यु हो गई थी और यह घटना घटी थी उन्नीस सौ सड़सठ में। ऑप्शन नंबर जो हमारा यहाँ पर डी है सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में उन्नीस सौ सड़सठ में जिगर का टुकड़ा किसे कहा गया था? देखिए उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार में जिगर का टुकड़ा किसे कहा गया था? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छात्रों को। देखिए 1967 में जो है बिहार में छात्रों को जिगर का टुकड़ा कहा गया था। ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है नौवां प्रश्न, पटना स्थित शहीद स्मारक का औपचारिक अनावरण कब हुआ? देखिए जो पटना में शहीद स्मारक स्थित है इसका औपचारिक अनावरण कब हुआ था? तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छप्पन में। देखिए उन्नीस सौ छप्पन में पटना में जो है शहीद स्मारक जो है उसका औपचारिक अनावरण किया गया था। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छप्पन। अगला प्रश्न है, देखिए सारे प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अगला प्रश्न है कि बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत कब से शुरू हुई? यानी कि जो बिहार में नक्सलवाद है उसकी शुरुआत कब हुई? तो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच में जो है बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है ग्यारहवां प्रश्न, बिहार में नक्सलवाद का शुरुआत किस जिले से हुआ था? तो देखिए जो बिहार में नक्सलवाद का शुरुआत है वह बिहार के भोजपुर जिले से हुआ था। सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार के भोजपुर जिले से नक्सलवाद की शुरुआत जो है बिहार में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बारहवां प्रश्न, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को देश में पहली बार सेवानिवृत्त न्यायाधीश टी एल वेंकटरामन अय्यर की अध्यक्षता में राजनीतिक जांच आयोग का गठन किस राज्य में हुआ? तो देखिए जो ये राजनीतिक जांच आयोग का गठन है वह बिहार में किया गया था। सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उन्नीस सौ सड़सठ में जो है बिहार में सेवानिवृत्त न्यायाधीश टी एल वेंकटरामन वेंकटरामन अय्यर की अध्यक्षता में जो है बिहार में राजनीतिक जांच आयोग का गठन किया गया था। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन कब हुआ? तो देखिए, बिहार में पहली जो गैर कांग्रेसी सरकार है इसका गठन उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 1967 में जो है बिहार में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, बिहार में पहली गैर कांग्रेसी सरकार के मुख्यमंत्री कौन थे? तो देखिए, बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे श्री कृष्ण सिंह, लेकिन बिहार की यहाँ पर बात हो रही कि पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे। देखिए सही आंसर हो जाएगा option number A Mahamaya Prasad. देखिए बिहार में पहले गैर कांग्रेसी सरकार के जो मुख्यमंत्री थे उनका नाम है महामाया प्रसाद। ऑप्शन नंबर हमारा जो ए है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, महामाया प्रसाद। पंद्रहवां प्रश्न देखिए क्या है, बिहार में किस सरकार ने सर्वप्रथम स्कूलों में अंग्रेजी की पढ़ाई की अनिवार्यता समाप्त कर दी थी? यानी कि किस सरकार ने बिहार में अंग्रेजी पढ़ाई की जो है अनिवार्यता को समाप्त कर दिया था? तो पंद्रहवें प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जो महामाया प्रसाद की सरकार बनी थी, पहली गैर कांग्रेसी सरकार उन्नीस सौ सड़सठ में, उसने बिहार में जो है अंग्रेजों की अंग्रेजी की जो पढ़ाई की अनिवार्यता है उसको समाप्त कर दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सोलहवां प्रश्न, संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? देखिए जो संपूर्ण क्रांति था यह एक छात्र आंदोलन था, तो ये किस राज्य से संबंधित था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिहार से। देखिए जो संपूर्ण क्रांति है यह बिहार राज्य से संबंधित था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्रहवां प्रश्न, बिहार में छात्र या फिर जेपी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई? देखिए जो जेपी आंदोलन है यह एक छात्र आंदोलन ही था, तो इसकी शुरुआत बिहार में कब हुई थी? सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में। देखिए बिहार में जो है जेपी आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौहत्तर। अगला प्रश्न है अठारहवां प्रश्न, बिहार राज्य के सीमाओं का स्वतंत्रता उपरांत सर्वप्रथम गठन कब किया गया? यानी कि देखिए स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बिहार की सीमाओं का जो है पुनर्गठन यानी कि दोबारा जो गठन है कब किया गया था सीमाओं का? तो सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन में। देखिए बिहार के राज्य के सीमाओं का जो स्वतंत्रता के बाद जो गठन किया गया वो किया गया उन्नीस सौ छप्पन में, तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीसवां प्रश्न, बिहार में सर्वप्रथम साझा सरकार का गठन कब हुआ? तो देखिए बिहार में सर्वप्रथम जो साझा साझा सरकार बनी थी यानी कि गठबंधन की सरकार बनी थी वो बनी थी 1967 में। यह पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी और इसमें जो मुख्यमंत्री बने थे उनका नाम क्या था? महामाया प्रसाद। क्या नाम था? महामाया प्रसाद जो थे पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे उन्नीस सौ सड़सठ में और यह एक साझा सरकार थी यानी कि गठबंधन वाली सरकार थी। अगला प्रश्न है बीसवां प्रश्न, संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए जो बिहार में संपूर्ण क्रांति है यानी कि जिसे हम संपूर्ण क्रांति इसका नेतृत्व किसने किया था? तो सही आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। देखिए जो लोकनायक जयप्रकाश नारायण थे इन्होंने जो है जो है बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किया था, जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर में इन्होंने शुरू किया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए क्या है, इक्कीसवां प्रश्न, बिहार की संपूर्ण क्रांति की शुरुआत किसके द्वारा की गई? देखिए यानी कि शुरुआत किसने की थी? तो देखिए जो बिहार की संपूर्ण क्रांति थी, जिसे हम जेपी आंदोलन भी कहते हैं, इसकी शुरुआत की थी छात्रों ने। किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बिहार की जो संपूर्ण क्रांति थी इसकी शुरुआत छात्रों ने की थी बिहार के। अगला प्रश्न है, बिहार के किस आंदोलन को दूसरी जंगे आज़ादी कहा गया है? देखिए बिहार के किस आंदोलन को दूसरी जंगे आज़ादी कहा गया? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा संपूर्ण क्रांति। देखिए जो बिहार में संपूर्ण क्रांति हुई थी इसे बिहार में दूसरी जंगे आज़ादी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी यहाँ पर है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तेईसवां प्रश्न हमारा, संपूर्ण क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो देखिए जो संपूर्ण क्रांति है इसकी शुरुआत बिहार की राजधानी पटना से हुई थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा और यह पटना के छात्रों द्वारा शुरू किया गया था सबसे पहले संपूर्ण क्रांति। अगला प्रश्न हमारा है, बिहार के 1974 के छात्र आंदोलन का नाम संपूर्ण क्रांति किसने रखा था? तो देखिए जो 1974 में बिहार में छात्र आंदोलन शुरू हुआ इसका नाम संपूर्ण क्रांति किसके द्वारा रखा गया था? तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number C Jayaprakash Narayan. देखिए जो 1974 में बिहार में संपूर्ण क्रांति शुरू हुआ जो कि बिहार की राजधानी पटना से शुरू हुआ था, तो इसका नाम जो है संपूर्ण क्रांति रखा गया लोकनायक जयप्रकाश नारायण के द्वारा। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर जो सी है राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पच्चीसवां प्रश्न हमारा क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पच्चीसवां प्रश्न हमारा कि बिहार के जेपी आंदोलन या फिर संपूर्ण क्रांति से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो देखिए चार कथन दिए हुए हैं, आपको इसमें से पहचानना है कौन सा कथन गलत है। पहला देखिए क्या है, जयप्रकाश नारायण ने इस आंदोलन का नेतृत्व अपने हाथ में इस शर्त पर लिया कि आंदोलन शांतिपूर्ण होगा। देखिए ये कथन बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन है कि बिहार के वर्तमान नेता लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार और रविशंकर प्रसाद, सुशील मोदी इस आंदोलन से संबंधित हैं। देखिए बिल्कुल सही प्रश्न है। बिहार के उस समय जो नेता थे लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, रविशंकर प्रसाद और सुशील मोदी, ये सभी जो थे उस समय के इस आंदोलन से संबंधित थे। बिल्कुल राइट आंसर ये है। तीसरा है यह आंदोलन 1975 की इमरजेंसी लगाने के कारण, कारणों में से एक था, ये भी बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन है कि इस आंदोलन को कांग्रेस का समर्थन प्राप्त था। देखिए ये जो है गलत दिया है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है यह कथन गलत है कि इसे इस आंदोलन का जो है कांग्रेस का समर्थन प्राप्त था, जबकि इस आंदोलन को कांग्रेस का समर्थन प्राप्त नहीं था। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा डी यहाँ पर है सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में संपूर्ण क्रांति का आह्वान कब किया गया? तो देखिए जो बिहार में संपूर्ण क्रांति का आह्वान है वह 5 जून 1974 में किया गया। सही आंसर क्या हो जाएगा? 5 जून 1974 में बिहार में संपूर्ण क्रांति का जो है आह्वान किया गया था। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां प्रश्न, बिहार में तो देखिए सत्ताईसवां प्रश्न क्या है, बिहार में सन 1977 में किस कमीशन के आधार पर पिछड़ों के आरक्षण का जो है आंदोलन शुरू हुआ था? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number D Mungeri Lal commission. देखिए जो 1977 में मुंगेरी लाल कमीशन आया था, इसी कमीशन के आधार पर पिछड़ों के आरक्षण का जो है आंदोलन बिहार में प्रारंभ हुआ था। तो ऑप्शन नंबर जो डी यहाँ पर हमारा है राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न हमारा देखिए क्या है कि उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? देखिए उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिहार। देखिए जो उर्दू को है सबसे पहले बिहार में दूसरी राजभाषा का दर्जा जो है प्रदान किया गया। देखिए जो उर्दू है वह उत्तर प्रदेश की भी दूसरी राजभाषा है, याद याद रखना। और यहाँ की जो पहली राजभाषा है वो है हिंदी, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है उनतीसवां प्रश्न, बिहार में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा कब दिया गया? तो देखिए बिहार में उर्दू को जो दूसरी राजभाषा का दर्जा है वह कब दिया गया? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1980 में। देखिए जो बिहार में उर्दू को द्वितीय राजभाषा का जो दर्जा दिया गया था वह 1980 में दिया गया था और बिहार उर्दू को दूसरा राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य बना था। तीसवां प्रश्न है, बिहार की चर्चित गंगा जल की घटना किस जिले से संबंधित है? तो देखिए जो बिहार की चर्चित गंगा जल की घटना है यह कहाँ से संबंधित है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भागलपुर से। देखिए भागलपुर से संबंधित है बिहार की चर्चित गंगाजल घटना, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, इकतीसवां प्रश्न, बिहार में चर्चित गंगाजल की घटना कब घटी थी? तो देखिए जो बिहार में बहुचर्चित गंगाजल की घटना है यह कब घटी थी? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1980 में जो है बिहार में गंगा जल की घटना घटी थी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बत्तीसवां प्रश्न, इंदिरा गांधी ने महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन कब किया था? देखिए इंदिरा गांधी ने महात्मा गांधी जो सेतु था इसका उद्घाटन कब किया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बयासी में जो है इंदिरा गांधी ने बिहार में महात्मा गांधी सेतु का जो है उद्घाटन किया था। तो जिन लोगों ने भी बी ऑप्शन को चुना है उनका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में सांप्रदायिक दंगे हुए थे कहाँ पर? तो देखिए बिहार में अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में बिहार के भागलपुर में जो है सांप्रदायिक दंगे हुए थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो हमारा डी है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, चौंतीसवां प्रश्न, बिहार में डीएम जी कृष्णैया हत्याकांड की घटना कब घटी थी? तो देखिए बिहार में डीएम जी कृष्णैया हत्याकांड की जो घटना घटी थी वो घटी थी दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में। सही आंसर क्या हो जाएगा? दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे जो हमारा यहाँ पर है राइट आंसर हो जाएगा। और आज का देखिए हमारा अंतिम प्रश्न क्या है, बिहार के बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित कब किया गया? तो देखिए बिहार के बोधगया में जो महाबोधि मंदिर है उसे विश्व विरासत स्थल सन 2002 में घोषित किया गया था। तो यहाँ पर हमारा सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इस वीडियो में हमने पैंतीस ऐसे प्रश्न देखे जो कि स्वतंत्रता के बाद जो बिहार में प्रमुख घटनाएं घटी थी उससे संबंधित थी। देखिए इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है आपको डिस्क्रिप्शन में telegram link से मिल जाएगी। इसके अलावा आप टेलीग्राम पर जाकर direction study point सर्च करके जुड़ जाइए, वहाँ से आपको जो रेगुलर पीडीएफ है मिल जाया करेगी। दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा क्योंकि हम आपके लिए लगातार नए नए वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।